विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आते जा रहे हैं, वैसे ही वैसे मध्य प्रदेश की राजनीति भी सियासी तौर पर गर्म होती जा रही है। वहीं उम्मीदवार भी अपनी दावेदारी के लिए ताल ठोकते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में एक बार फिर से श्योपुर विधानसभा से कांग्रेस के लिए परेशानी बढ़ने वाला एक मामला सामने आया, जहां दुर्गेश नंदनी ने टिकट के लिए अपनी दावेदारी पेश कर दी और टिकट नहीं मिलने पर निर्दलीय चुनाव लड़ने की घोषणा की। इसी पर देखिए एमपी न्यूज की ये खास रिपोर्ट। दरअसल विधानसभा चुनावों में टिकट के लिए सभी पार्टियों से दावेदार अपनी अपनी दावेदारी ठोक रहे हैं और इसी प्रकार श्योपुर विधानसभा से कांग्रेस के नेता दुर्गेश नंदिनी ने भी टिकट के लिए अपनी दावेदारी पेश की और पार्टी को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर कांग्रेस पार्टी टिकट नहीं देती तो वह निर्दलीय चुनाव लड़ेंगी।
तीस साल से निरंतर मैं कांग्रेस पार्टी की सेवा करती आ रही हूँ। हमारे नेता राहुल गांधी जी ने कहा था कि महिलाओं को पचास परसेंट आरक्षण टिकट वितरण में दिया जाएगा और इसी आशा और विश्वास के साथ हम लोग लगे हुए हैं। यदि पार्टी हमको टिकट नहीं देगी तो फिर मैं जनता दरबार में जाऊंगी और उनसे गुहार लगाऊंगी और मेरा जनसंपर्क जारी है। यदि पार्टी हमें टिकट नहीं देगी तो हम स्वतः ही निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। और रही चंदेल जी की बात, तो उनको संविधान की शपथ लेकर के विधानसभा में पहुंचे थे और विधानसभा में जाने के बाद में संविधान को जलाने की बात कही। पिछड़े वर्ग के लोगों के जो बात रखनी चाहिए थी, सरकार ने सत्ताईस परसेंट आरक्षण को लूटा, एक भी बात उन्होंने नहीं रखी। और अगर ऐसे नेता हमारे जाएंगे तो हम उनका कड़ा विरोध करेंगे।
हम आपको बता दें कि कांग्रेस नेता दुर्गेश नंदिनी पिछले कई वर्षों से टिकट की मांग करते आ रही हैं। लिहाजा देखने वाली बात होगी कि पार्टी दुर्गेश नंदिनी को मौका देती है या फिर नहीं। Bureau report, M P news, Sheopur.